तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका targetforiq में। और आज हम बात करने वाले हैं हमारे नए टॉपिक के बारे में जो कि है sports current affair MCQ। देखिए दोस्तों, इस साल 2022 में जितने भी, अ, स्पोर्ट इवेंट्स हुए हैं उनसे रिलेटेड एक सेट ऑफ 50 क्वेश्चंस मैंने कंपाइल, अ, किया है एंड I hope कि ये क्वेश्चंस, इन क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, प्रूव हो एंड इसमें से काफ़ी, काफ़ी क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल साबित हो। ठीक है, तो इसी के साथ इस वीडियो को हम शुरू करेंगे, लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें एंड अपने कमेंट से ज़रूर बताएं कि आपको और कौन से टॉपिक्स हैं और या फिर MCQ सेक्शन है जिस पे आप चाहते हैं कि हम आपके लिए वीडियो बनाएं सो that कि आपके लिए एक प्रैक्टिस, अ, हो जाए। ठीक है, तो ठीक है, इसी, इसी के साथ शुरू करते हैं इस वीडियो को एंड देखते हैं कि हमारे क्या-क्या क्वेश्चंस हैं, अ, सारे गेम्स को लेकर, स्पोर्ट्स को लेकर। ठीक है, तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन है the ICC T twenty men's final world cricket world cup ये, अ, वाज प्लेड बिटवीन, किस दो कंट्री के बीच में ये खेला गया है दो हज़ार, अ, नवंबर 14 2021 में? ये है न्यूजीलैंड एंड ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, उसके बाद who was appointed as the head coach of the Indian men's cricket team, Indian men's cricket team का हेड कोच कौन है? Rahul Dravid. India won the under 19 Asia cup cricket crown by defeating whom, किस कंट्री को हराया गया था? Sri Lanka. The famous sports person Shane Warne ये किस खेल से एसोसिएटेड है बताइए? क्रिकेट। उसके बाद who has won the gold medal at the twelfth international jumping meeting in Greece, कौन गोल्ड मेडल जीता है twelfth international jumping meeting in Greece in May 2022? Murali Sreeshankar. किस इंडियन पैरा एथलीट को बैन किया गया है 2 साल के लिए अपनी एबिलिटीज़ को डेलिबरेटली मिसरिप्रेजेंट करने के लिए? ठीक है, at the Tokyo para Olympics किसको बैन किया गया है? विनोद कुमार। कौन सा मेडल जीता गया है इंडियन मेंस हॉकी टीम के द्वारा हॉकी एशिया कप 2022 में? Bronze medal. Indian जुडोको, जुडोका कपिल परमार ने कौन सा मेडल जीता है IBSA judo grand prix जो कि नूर सुल्तान कजाकिस्तान में हुआ है? Bronze medal. उसके बाद अगला क्वेश्चन है Indian para athlete Vinod Kumar has been banned for how many years for his ability to misrepresent. देखिए अभी मैंने वो बात की थी कि, अ, इनको बैन किया गया 2 साल के लिए, यहाँ लिखा था, तो यहाँ पे क्या होगा 2 साल। ठीक है, अब आती है who won the Formula 1 race Monaco Grand Prix title, कौन जो है मोनाको ग्रैंड प्रिक्स टाइटल। देखिए ग्रैंड प्रिक्स हमेशा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं तो इससे क्वेश्चन आता है, कोई भी ग्रैंड प्रिक्स आप उठा लीजिए उनसे क्वेश्चन पूछा आता है। तो इसका आंसर क्या है? सर्जियो पेरेज। किसने जीता है French Open mix double title जो कि 2022 में जून में हुआ था?
बताइए। अना शिबारा एंड वेस्ले कुलहॉफ। कौन सा एडिशन हुआ है इस साल खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो कि पंचकुला हरियाणा में हुआ है? कौन सा एडिशन था वो? फोर्थ, सही। अब अगला क्वेश्चन आते हैं हम लोग। Who won the men single title of the French Open on 5 June? कौन जीता है men single title French Open में? राफेल नडाल। ईटू मोंडाल ये यंगेस्ट कबड्डी प्लेयर हैं खेलो इंडिया यूथ गेम में, ये किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? झारखंड। कौन पहला रेलवे ऑफिसर बना है to complete the Iron Man triathlon and the first officer of the non uniform civil service? बताइए। श्रेयस होसुर। इंडिया की अवनी लेखरा ने कौन सा मेडल जीता है चैटोरिक्स पैराशूटिंग वर्ल्ड कप में? बताइए। गोल्ड मेडल। ठीक है, अब बात आती है नेशनल एयर स्पोर्ट पॉलिसी जो है वो इंक्लूड किया है, aims to include India among the top air nation by, कब तक इंक्लूड करेगा? 2030 तक। ठीक है, कौन से इंडियन वुमेन प्लेयर ने रिसेंटली अनाउंस किया रिटायरमेंट फ्रॉम इंटरनेशनल क्रिकेट? बताइए, ये तो फेमस क्वेश्चन है। Mithali Raj. Who won the June 2022 Norwegian chess group A open chess tournament title, किसने जीता है? R Praggnanandhaa. Azerbaijan Grand Prix title किसने जीता है? मैक्स वेस्टेपन। ठीक है, India qualified for the showpiece event in the FIFA Nation Series playoff to be held FIFA Nation Series, ये कहां पर हुआ है? चलिए फटाफट बताइए। डेनमार्क में। अवनी लेखरा किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? अभी हमने बात की शूटिंग से। कौन से स्टेट ने टॉप स्पॉट जीत टॉप पोजीशन पे आई है खेलो इंडिया यूथ गेम में? हरियाणा। कौन seventy fourth grand master of India बना है? राहुल श्रीवास्तव। उसके बाद कौन पहला इंडियन वेट लिफ्टर है जिसने गोल्ड मेडल जीता है in the I W F world youth championship in Leon Mexico? बताइए। गुरु नायडू सनापति। वो किसने नेशनल रिकॉर्ड अभी तोड़ा है मेन ट्रिपल जंप में in the national inter state athletic meet in Chennai? किसने तोड़ा है ये रिकॉर्ड? प्रवीण चित्रवेल। नीरज चोपड़ा ने अभी एक नया इंटरनेशनल रिकॉर्ड बनाया है, कितने मीटर का पावर नुर्मी गेम्स इन फिनलैंड में? बताइए।
89.30 का जेवलिन थ्रो में, याद रखिएगा, ठीक है। Who launch the historic torch relay? Historic torch relay किसने लॉन्च किया है फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड में, ठीक है, किसने फायर किया है? पीएम नरेंद्र मोदी ने, ठीक है, इनॉग्रेट किया। 2026 फीफा वर्ल्ड कप जो है वो किस कंट्री में होगा बताइए? सारी कंट्री में होगा, ये सारी इवेंट जो है सारी कंट्री में रखा गया है, इसलिए आंसर ये होगा। <clears throat> Who won the Canadian Grand Prix title 2022, जून 2022 में जो हुआ था, कैनेडियन की बात कर रहा हूं मैं, Max Verstappen. Who has been appointed as first woman president of FICA, Federation of International Cricketer Association? Lisa Sthalekar. उसके बाद कौन सी इंडियन वुमेन प्लेयर ने अनाउंस किया retirement from all forms of cricket June 2022 में? रुमेली धर। तो ये मिताली राज ने भी और रुमेली धर ने, ये दोनों ने क्रिकेट से एसोसिएटेड प्लेयर्स हैं जिन्होंने रिटायरमेंट लिया। खैर अब इसके साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। 26 meeting of Commonwealth head of government ये कहाँ पर होगा? रवांडा में। Who has been appointed as the acting president of Indian Olympic Association? Indian Olympic Association के एक्टिंग प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट हुए हैं अभी? अनिल खन्ना। कौन सी स्टेट की रणजी क्रिकेट टीम ने मेडन रणजी ट्रॉफी टाइटल जीता है? मध्य प्रदेश ने। उसके बाद कौन सी कंट्री की वुमेन जो है रिकर्व टीम जो है, आ, किस कंट्री की वुमेन्स रिकर्व टीम ने सिल्वर मेडल जीता है archery world cup stage 3 Paris में जो हुआ है? इंडिया। ठीक है, अब देखिए, who among the following became the first woman president of Indian Olympic Association? कौन जो है पहली woman president of Indian Olympic Association बनी है? पीटी उषा। उसके बाद विंबलडन चैंपियनशिप जो कि लंदन में हुआ है, ठीक है, no player of which nationality has been allowed to play in the, किस कंट्री के प्लेयर को अनाउ, इसमें पार्टिसिपेट नहीं करने दिया गया है? रशिया। ठीक है, प्रिंस ऑफ वेल्स कप जो है वो किस खेल से रिलेटेड है बताइए? गोल्फ। वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप कब हुई है, शुरू हुई है? 1897 में। ठीक है, उसके बाद 2023 वर्ल्ड कप जो है क्रिकेट वर्ल्ड कप, ये किस देश में होगा बताइए? इंडिया में होगा। चैंपियंस ट्रॉफी किस खेल से एसोसिएटेड है? हॉकी। कितने स्क्वायर होते हैं चेस बोर्ड में? Eight, sixty four, eight into eight. First Asian game जो है वो किस साल में पहली बार खेला गया था?
1951 में, ठीक है। किस कंट्री ने लीड किया है मेडल टैली, मतलब कि सबसे ज़्यादा मेडल जीता है कॉमनवेल्थ 2022 में? देखिए इस तरह के क्वेश्चन हमेशा आते हैं कि कौन से कंट्री ने सबसे ज़्यादा मेडल लीड किया है। न्यूजीलैंड। कौन सी किस शहर में कॉमनवेल्थ गेम 2022 हुआ है? बर्मिंघम। कौन से स्पोर्ट्स में आ, कितने स्पोर्ट्स खेले गए हैं 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स में? 20। फ्लैग बियरर कॉमनवेल्थ गेम्स में कौन कौन था? पीवी सिंधु एंड मनप्रीत सिंह, ठीक है। उसके बाद हम लोग आखिरी चरण पे आते हैं कि कौन सा स्पोर्ट्स जो है कॉमनवेल्थ गेम में इंक्लूड नहीं किया गया था? नेटबॉल। और ऑफिशियल मैस्कॉट कॉमनवेल्थ गेम 2022 का क्या था? पेरी, ठीक है। तो इसी के साथ हम अपने वीडियो के एंड पे आ गए हैं एंड हमने सारे 50 क्वेश्चंस जो है डिस्कस किए हैं एंड आई रियली होप कि आपके ये काफ़ी हेल्पफुल साबित हो। एंड अपने कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएँ कि आपको और कौन से सेक्शंस हैं जीएस में, कौन सा सेक्शन जिसमें आपको एमसीक्यू की रिक्वायरमेंट है, सो दैट कि we can prepare some MCQs on that, so that आपकी एक बेटर प्रिपरेशन हो सके। ऑलराइट, तो तब तक के लिए thank you and good bye.